सैया भये कोतवाल तो डर काहे का, चाचा विधायक है। हमारे इन शब्दों को तो आपने खूब सुना है। एक गाना है तो दूसरी है वेब सीरीज। लेकिन अगर किसी के परिवार का कोई मंत्री हो तो फिर क्या होना चाहिए? तो चलिए पहले आप ये तस्वीर देख लीजिए। ये तस्वीरें 25 नवंबर की है, जब राजस्थान में वोटिंग हो रही थी। जगह है डिग जिले की कामा विधानसभा का सावलेर गांव। इन तस्वीरों में पुलिस और भीड़ के बीच झड़प है। भीड़ बूथ के अंदर घुसने का प्रयास कर रही है, जिस पर पुलिस वाले उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे हैं और इस कोशिश में वहां तैनात बीएसएफ को हवाई फायरिंग तक करनी पड़ी। बताया जा रहा है मतदान के दौरान कांग्रेस प्रत्याशी zahida khan के समर्थकों और पुलिस के बीच झड़प हो गई। ये झड़प उस समय हुई जब zahida khan के बेटे प्रधान जाहिद सावलेर गांव के माध्यमिक विद्यालय में बने मतदान केंद्र पर पहुंचे। प्रधान साजिद खान मतदान केंद्र के अंदर घुसने लगे तो वहां पर मौजूद बीएसएफ के जवान ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। उसी दौरान साजिद खान और बीएसएफ जवान के बीच आपस में नोकझोंक हो गई। इस दौरान मौके पर साजिद खान के समर्थक भी पहुंच गए और देखते ही देखते मामला इतना बढ़ गया कि साजिद के समर्थकों ने सुरक्षा में तैनात जवानों पर पथराव कर दिया, जिसके बाद बीएसएफ के जवानों ने सुरक्षा में हवाई फायरिंग की। हवाई फायरिंग की आवाज सुनकर वहां लगे अन्य सुरक्षाकर्मी मौके पर पहुंच गए। भीड़ को तितर-बितर करने के लिए सुरक्षा कर्मियों ने लाठी चार्ज किया, जिसके बाद मौके से साजिद खान के समर्थक भाग निकले। इस घटना के बाद लगभग 45 मिनट तक बूथ पर मतदान रोक दिया गया था। पुलिस ने साजिद खान के ड्राइवर को हिरासत में ले लिया, लेकिन अब घटना के 5 दिन बीत जाने के बाद भी आरोपी मंत्री पुत्र की गिरफ्तारी नहीं होने से पुलिस की कार्रवाई पर सवाल खड़े होने लगे हैं। दरअसल बूथ कैप्चर का प्रयास करने, मतदान प्रक्रिया में व्यवधान करने और पुलिस पर पथराव कर पुलिसकर्मियों से मारपीट करने के मामले में साजिद और उनके समर्थकों पर 332, 353, 171C, 171F, 178 IPC व 130 जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1991 में मुकदमा दर्ज कर निष्पक्ष चुनाव प्रश्न करार त्वरित कार्यवाही करने पर यहां पुलिस की पहली बार तारीफ हो रही थी। तो वहीं अब मामले को रफा दफा करने की आशंकाओं के बीच पत्रावली को सवाई माधोपुर के एडिशनल एसपी रजवीर सिंह से जांच कराने के मामले में पुलिस के उच्च अधिकारी ही सवालों के घेरे में नजर आ रहे हैं। कहा जा रहा है कांग्रेस प्रत्याशी zahida khan के प्रधान पुत्र को बचाने के लिए चुनाव परिणाम से पूर्व ही साम दाम दंड भेद की नीति अपनाए हुए राजनीतिक प्रभाव का इस्तेमाल कर आईजी भरतपुर से फाइल ट्रांसफर कराने के लिए आदेश जारी कराकर बेटे की प्रधानी सीट व राजनीतिक करियर को बचाने के प्रयास शुरू कर दिए गए हैं। फाइल ट्रांसफर होने के आदेशों के बाद पुलिस कर्मियों में नाराजगी देखने को मिल रही है। कहा जा रहा है कि चर्चित फाइल को मंत्री के एक फोन पर बदलने से पुलिस महकमे में यह चर्चा है कि आखिर महकमे के अधिकारियों की क्या मजबूरी होगी, क्योंकि पत्रावली की जांच जिस अधिकारी को दी है वह भी पूर्व से ही सवालों के घेरे में रहने से चर्चित रहे हैं। माना जा रहा है कि मंत्री के पति की बलात्कार से जुड़ी फाइल की तरह पुत्र की जांच भी ठंडे बस्ते में डालने की तैयारी पुलिस ने कर दी है। तो वहीं अब मंत्री पुत्र आरोपी प्रधान Sajid Khan घटना वाले दिन से ही फरार है।
राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के
सबसे सटीक एग्जिट पोल्स
देखिए 30 नवंबर शाम 4 बजे से
TV9 Rajasthan, TV9 Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ के यूट्यूब चैनल्स पर।
बताएंगे आपको कौन जीत रहा है।